हेलो गाइस कैसे हैं आप लोग स्वागत हैं आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस की रियल मी 11X 5G फोन में आप लोग ओटो चेंज वाल पेपर को कैसे ओफ कर सकते हो अगर आपके फोन में भी जो है कुछ इस तरी के से आपके स्क्रीन को लोग करते ही आपका जो वाल पेपर है वो अटोमेटिकली चेंज हो जा रहा है आप लोग देख सकते हो तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा आप लोगों को इसमें वीडियो को लास तक देखिए और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर से कर लिजिए तो चलिए गई इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो इस auto change wallpaper को off करने के लिए आपको सबसे पहले जो है आपर settings में जाना है settings में जाने के बाद थोरा सा नीचे scroll down कर लेना है नीचे scroll down करते ही आपर एक options देखने को मिलेगा home screen and lock screen का तो इस home screen and lock screen के option पे click कर दीजिए click करने के बाद यहाँ पर से आप लोगों को फिर से नीचे scroll down कर लेना है नीचे एक options देखने को मिलेगा गाई glance for real me का तो इस glance for real me पे click कर दीजिए click करने के बाद देख सकते है यहाँ पर जो activate on lock screen का option है वो on है तो यह on होने से आपको auto screen, auto wallpaper change देखने को मिलेगा ठीक है तो आप लोगों को इस option को off कर देना है off करते ही आपका जो wallpaper है वो सिर्फ एक ही set हो जाएगा यहाँ पर automatically जो है change नहीं होगा आप लोग देख सकते हो यहाँ पर मेरे phone में जो wallpaper है वो सिर्फ एक ही यहाँ पर show हो रहा है यहाँ पर automatically change नहीं हो रहा है तो अगर आपके phone में भी automatically change होता था पहले तो इस option को आप लोग यहाँ पर से off कर दीजे off करते ही आपका यह problem solve हो जाएगा अगर यह on रहेगा तो आपके phone में जो automatically wallpaper change होते रहेंगे आप लोग देख सकते हो यह ऐसे करके change होते रहेंगे तो इसको off कर दीजे off करते ही आपका यह problem solve हो जाएगा तो ऐसे करके जो है आप लोग अपने realme 11x 5G phone में auto change wallpaper को off कर सकते हो तो कैसा लगा आप लोगों कोई वीडियो अगर वीडियो पसना आया हो तो वीडियो को like कर दीजे और चैनल को subscribe जरूर से कर लिजे मिलते है कर लेक नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई